नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9NEWS। स्वागत है आप सभी का आज के प्रोग्राम में। और प्रोग्राम की शुरुआत इस वक्त हम कर रहे हैं समाजवादी पार्टी के संरक्षक मुलायम सिंह यादव से। समाजवादी पार्टी के संरक्षक मुलायम सिंह यादव को लेकर जो खबर आ रही है, ये खबर किसी भी लिहाज से ठीक नहीं है। हालांकि डॉक्टर्स अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं, डॉक्टर्स जो कोशिश कर रहे हैं वो बताता है कि वो भी चाहते हैं कि नेताजी का स्वास्थ्य जल्दी ठीक हो जाए, लेकिन लगातार जो मेडिकल रिपोर्ट सामने आ रही हैं, जो लगातार हेल्थ बुलेटिन जारी किए जा रहे हैं, ये सीधे तौर पर बताता है कि नेताजी जिंदगी और मौत के बीच में आज खड़े हैं, जिंदगी की जंग लड़ रहे हैं। एक वक्त में पहलवानी किया करते थे और किस तरह से अच्छे अच्छे धुरंधर जो थे उनको धोबी पछाड़ देते थे। जी हाँ, जब उतरते थे अखाड़े में तो किस तरह से अपने विरोधियों को वो आ, आ, पछाड़ दिया करते थे और किस तरह से चारों खाने चित्त कर दिया करते थे। लेकिन आज वो कोशिश तो कर रहे हैं नई जिंदगी की शुरुआत की, उस बीमारी से लड़ने की, जो बीमारी उन्हें लगी हुई है, जो इन्फेक्शन उन्हें लगा हुआ है, उससे लड़ने की कोशिश तो कर रहे हैं, लेकिन उतनी बड़ी जीत उन्हें नहीं मिलती नजर आ रही है। हालांकि अपने दर्शकों को बता दें कि एक बड़ी खबर निकलकर सामने आई है, जिसके बाद से अपर्णा यादव और आ, मैं अगर जिक्र करूं डिंपल यादव का, तो बुरा हाल है उनका, क्योंकि मुलायम सिंह यादव ने कभी परिवार में किसी के साथ ऊंचा नीचा बर्ताव नहीं रखा, सबको समान लेकर चले, क्योंकि मुलायम सिंह यादव परिवार के मुखिया थे, पार्टी के प्रमुख हैं वो, और इसीलिए उन्होंने हमेशा से जितना आ, साथ अखिलेश का दिया, उतना बहू अपर्णा का दिया, उतना डिंपल यादव का दिया, उतना प्रतीक यादव को दिया, छोटे भाई शिवपाल का भी बराबर ख्याल रख रहे थे। तो कभी मलाल ना रहे किसी के दिल में कि मुलायम ने हमारे लिए नहीं कहा, हमारे लिए नहीं किया। यूपी विधानसभा चुनाव के वक्त की वो तस्वीरें मुझे याद हैं, और वो तस्वीरें अगर मैं अभी भी देख रहा हूं या वो तस्वीरें मेरे जहन में आती हैं तो बहुत कुछ आ, जो है मुझे देखने को मिलता है। अखिलेश यादव और मुलायम सिंह यादव का वो वीडियो मैंने देखा था। यूपी विधानसभा चुनाव को जब हमने बारीकी से कवर किया, अखिलेश यादव के लिए काफ़ी चुनौतियां उस वक्त थी, कहां से चुनाव लड़ें, किस सीट से चुनाव लड़ें, जीत जाएंगे हार जाएंगे या कहां से बेहतर रहेगा, ये तमाम तरह के फैसले नहीं ले पा रहे थे। दिमाग में काफ़ी सारी उलझन थी, मन में काफ़ी सारी उलझन थी, लेकिन करहल करहल सीट से चुनाव लड़ते हैं और हमने देखा नेताजी यानी कि मुलायम सिंह यादव जो सही ढंग से खड़े नहीं हो पा रहे थे, जो सही ढंग से बोल नहीं पा रहे थे, लेकिन अपने बेटे के लिए करहल में उतरते हैं, प्रचार प्रसार करते हैं और प्रचार प्रसार करके वो बताते हैं कि अखिलेश मेरे लिए उतने मायने रखता है जितना मेरी दोनों बहुएं मायने रखती हैं, जितने मेरे बेटे प्रतीक यादव मायने रखते हैं। तो ऐसे में आज जो स्थिति बनी हुई है वो सीधे तौर पर यह बता रही है कि मुलायम सिंह यादव ने घर के बड़े होने के नाते सबका ख्याल रखा, सबका साथ दिया, लेकिन आज वही मुलायम सिंह यादव जो है इस हालत में पड़े हैं। हालांकि अगर बात करें तो परिवार के सभी लोग एकजुट हैं, सत्ता पक्ष हो विपक्ष हो, हर कोई आज एकजुट खड़ा हुआ है। लेकिन सवाल ये खड़ा हो रहा है कि आखिरकार आने वाले वक्त में क्या कुछ पार्टी को लेकर होता नजर आएगा, क्या परिवार बिखर जाएगा? संपत्ति की अगर मैं बात करूं तो क्या दोनों भाइयों में हिस्सा जो बटेगा वो बराबर का बटेगा या किसी एक में ज़्यादा होगा? लेकिन और भी तमाम तरह के अपडेट मैं मुलायम सिंह यादव से जुड़े अपने दर्शकों को बताऊंगा। इसके साथ ही साथ ये भी बताऊंगा कि डॉक्टर्स आखिरकार कितने बड़े हद तक और क्या-क्या बातें कर रहे हैं। दरअसल डॉक्टर्स ये कह रहे हैं कि अगर ज़रूरत पड़ती है तो बाहर से डॉक्टरों की एक टीम को बुलाया जाएगा, बाहर से यानी कि विदेशों से, क्योंकि केंद्र सरकार की तरफ से जिस तरह से एक बड़ा आश्वासन दिया गया है अखिलेश यादव को और ये कहा गया है कि अखिलेश यादव को जिस भी तरह की जरूरत पड़ती है, चाहे डॉक्टर की जरूरत पड़े, मशीनों की जरूरत पड़े या हॉस्पिटल्स की जरूरत पड़े, जितना जो जरूरत पड़ेगी केंद्र सरकार मुहैया करवाएगी। अगर जरूरत पड़ती है तो मुलायम सिंह यादव के लिए नए डॉक्टर्स बुलाए जाएंगे। तो ऐसे में देखा जा रहा है कि रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने ये आश्वासन दिया है और लगातार अखिलेश यादव भी जो है वो केंद्र सरकार का धन्यवाद कर रहे हैं कि इस मुश्किल की घड़ी में केंद्र सरकार उनके साथ खड़ी है। तो आज का जो वक्त है वो किसी पर छींटाकशी करने का नहीं है, किसी पर सवाल खड़ा करने का नहीं है, वो राजनीति करने का वक्त नहीं है। आज वक्त दुख की घड़ी का है। इस दुख की घड़ी में कौन अपना है कौन पराया है ये मालूम पड़ जाता है और मालूम पड़ रहा है। तस्वीरें नजर आ रही हैं, तस्वीरें दिखाई दे रही हैं, जहां एक और दोनों बहुएं लगातार अपने ससुर का हालचाल जानने के लिए पहुंचती रहती हैं, मेदांता अस्पताल आती रहती हैं। तो वहीं मैं दूसरी तरफ देख रहा हूं समाजवादी पार्टी के संरक्षक मुलायम सिंह यादव की अच्छी सेहत की अच्छी कामना के लिए लगातार बहुत सारे लोग जो हैं वो पैदल चल चल कर मन्नत मांग रहे हैं, मंदिरों में जा रहे हैं और दंडवत प्रणाम करके मंदिरों तक जा रहे हैं। तो ये बताता है कितना मान सम्मान कमाया नेताजी ने, मुलायम सिंह यादव ने। यानी कि किस तरह से उत्तर प्रदेश की अगर मैं बात करूं, चाहे वो जिला बस्ती हो, गोंडा हो, इटावा हो, मैनपुरी हो, अलीगढ़ हो, बुलंदशहर हो, बदायूं हो, या करहल हो, हर जगह से अगर मैं बात करूं तो लगातार समाजवादी पार्टी की तब तरफ से, नेताओं की तरफ से हवन, जप, तप, पूजा पाठ, मंत्रोच्चारण, इसके साथ ही महामृत्युंजय जैसे मंत्रों का उच्चारण हो रहा है। तो ये नेताजी के लिए हो रहा है, नेताजी की लंबी उम्र के लिए हो रहा है, उनके जल्द ही स्वस्थ होने के लिए हो रहा है। तो ये अपने आप में बहुत बड़ी बात करती है। हालांकि अपने दर्शकों को बता दें कि लगातार डॉक्टरों की तरफ से जो बयान बार-बार दिए जाते हैं या जो बुलेटिन जारी किए जाते हैं, इससे ये पता चलता है कि डॉक्टर्स लगातार 24 घंटे की निगरानी तो कर रहे हैं, लेकिन आज ज़िंदगी की जो जंग लड़ रहे हैं नेताजी mulayam singh yadav, ये बताता है कि किस तरह से आज आ, उनकी ये हालत हुई पड़ी है और किस तरह से वो एक बीमारी से जूझ रहे हैं। लेकिन देखिए, पैसे की अगर मैं बात करूं, पैसा तक काम नहीं आ रहा है। और इसके अलावा बात करें, समाजवादी पार्टी के कई नेता, आम लोग, उन्होंने कहा था कि अगर ज़रूरत पड़ी तो हम अपनी किडनी देने के लिए तैयार हैं, अगर ज़रूरत पड़ी तो हम अपने शरीर का एक एक पार्ट दे देंगे, लेकिन नेताजी को बचा कर रहेंगे। तो ये देखा जा रहा है कि हर कोई आ, कुछ ना कुछ डोनेट ज़रूर करना चाहता है, लेकिन बात नहीं बन पा रही है। तो ये चीज़ें कहीं ना कहीं आज सब देखकर अखिलेश यादव भावुक हो पड़े हैं। अपने पिता mulayam singh yadav को इस हालत में जब वो देखते हैं तो रो पड़ते हैं, मीडिया के सामने ज़्यादा बात नहीं कर पाते, क्योंकि mulayam singh yadav के साथ मंच पर बैठा करते थे। कुछ महीनों पहले को ही तो बात है, यूपी विधानसभा चुनाव का वक्त ज़्यादा दूर नहीं हुआ है। जिस तरह से मुलायम सिंह के साथ बैठते थे, रैली करते थे, प्रचार प्रसार करते थे, और आज उनके पिता इस हालत में हैं, तो जाहिर सी बात है कि दुख तो होगा ही। भले ही अपने पिता की बात को कभी न माना हो, लेकिन अखिलेश यादव इस बात को मानते हैं कि उनके पिता ने हमेशा उनका साथ दिया। रैली हो, प्रचार प्रसार हो, या फिर जहां भी पार्टी का प्रचार प्रसार करने जाना हो, तो सबके लिए उन्होंने काम किया है। तो ऐसे में देखा जा रहा है कि मुलायम परिवार इस वक्त बहुत विपत्ति के संकट से जूझ रहा है। अभी हाल ही में साधना गुप्ता का निधन हुआ था, परिवार उस दुख को भुला नहीं पाया, परिवार उस गम को भुला नहीं पाया। लेकिन आज हम क्या देख रहे हैं कि mulayam singh yadav को लेकर जो स्थिति इस वक्त बनी है, तो परिवार पूरी तरह से बिखरता नजर आ रहा है, टूटता नजर आ रहा है। लेकिन shivpal yadav घर के बड़े हैं, घर के मुखिया हैं। mulayam singh yadav के बाद दूसरा बड़ा रोल उनका नजर आता है, तो वो पार्टी को भी संभाल कर रखे हैं, परिवार को भी संभाल कर रखे, तो एक बड़े का होना ज़रूरी है, क्योंकि अखिलेश यादव अभी उस उतने लायक नहीं हुए हैं कि वो पार्टी और परिवार को संभाल पाए। हालांकि राजनीति में काफ़ी वक्त ज़रूर हो चुका है, लेकिन सीधे सीधे तौर पर आज देखा जा रहा है कि shivpal yadav के रहते कहीं ना कहीं परिवार और पार्टी दोनों का ऐसा पार्टी को जिस तरह से वो पर्दे के पीछे संभाल रहे हैं, तो ये बताता है कि mulayam singh yadav के न रहने के बाद अब shivpal yadav की कितनी बड़ी जिम्मेदारियां बढ़ गई हैं। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, नमस्कार।